नमस्कार फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप लोग सब कुशल मंगल होंगे। हमारे जीवन में बहुत उतार चढ़ाव आते हैं। जीवन में अगर आपके उतार चढ़ाव आते हैं, अप एंड डाउन होता है, आपकी स्थिति सिचुएशन बदलती रहती है, आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ परिवर्तन होता रहता है, तो इसी का नाम ज़िंदगी है। लेकिन हम समाज में ये देखते हैं दोस्तों कि लोग बहुत कुछ पाने की इच्छा रखते हैं। अब बहुत कुछ का मतलब जैसे कि कोई कहता है कि मेरे पास एक बड़ी गाड़ी हो, बड़ी कार हो, कोई कहता है कि मैं अच्छे एक अच्छा मोबाइल लेना चाहता हूँ। हर व्यक्ति की अपनी अपने छोटे छोटे सपने हैं, किसी की बड़ी बड़ी इच्छाएँ हैं। कोई करोड़ों की गाड़ी खरीदना चाहता है, करोड़ों के बंगले बनाना चाहता है, किसी की छोटी छोटी इच्छाएँ हैं। कोई सोचता है कि मैं छोटी सी नौकरी पालूँ, सरकारी नौकरी पालूँ, प्राइवेट नौकरी पालूँ। कोई सोचता है कि मैं एक बढ़िया सा फ़ोन खरीद लूँ, कोई सोचता है मैं एक छोटी सी टू व्हीलर खरीद लूँ, कोई सोचता है मैं एक छोटी सी कार खरीद लूँ, कोई ये सोचता है कि मैं छोटा मोटा अपना मकान बना लूँ। प्रत्येक व्यक्ति की छोटी छोटी इच्छाएँ हैं, छोटे छोटे सपने हैं। और हमारी ज़िंदगी में, हमारे समाज में सफलता का जो मायने होता है वो अलग-अलग होता है। कोई व्यक्ति छोटी सी नौकरी पाकर भी अपने आप को सफल मानता है, कोई व्यक्ति छोटी सी इच्छाएँ पूरी हो जाने पर भी अपने आप को सफल मानता है। जैसे एक छोटा सा बच्चा होता है, उसको अगर कोई खिलौना लेना हो और उसको खिलौना कोई मिल जाए तो वो खिलौना पाने के बाद भी अपने आप को सफल मानता है। लेकिन सफलता का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है। कोई व्यक्ति ये सोचता है कि मैं बहुत बड़ा अमीर आदमी बन जाऊं तो वो उसको सफलता मानता है, लेकिन इसका भी मायने सफलता नहीं होता। लेकिन आज हम बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर सफलता हमारा मैटर नहीं है। हमारा जो यहाँ पर मैटर है वो है आपकी इच्छाएं, कि आपकी इच्छाएं कैसे पूरी हों और आप अपनी इच्छाओं को किस तरह से पूरा करना चाहते हो, तो क्या करना पड़ेगा। अब आपकी इच्छाएं तो बहुत हैं, आपकी एम्बिशंस, आपकी अभिलाषाएं, आपकी ख्वाहिशें बहुत हैं, लेकिन दोस्तों क्या इन ख्वाहिशों के साथ-साथ, इन इच्छाओं के साथ-साथ आपके अंदर वो सामर्थ्य है कि आप इन इच्छाओं को पूरा कर सकें? अगर आप इच्छाएं प्रकट कर रहे हैं अपने मन में, अपने जहन में, अपनी आत्मा में, अपने दिमाग में इच्छाओं को प्रकट कर रहे हैं दोस्तों, तो आपको अपने जीवन में, अपने अंदर, अपने मन में सामर्थ्य को भी जगाना पड़ेगा। ये बहुत ही कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा आपको कि सामर्थ्य और इच्छाएं।
शक्ति नहीं है आप में, इच्छाएं आपकी बहुत प्रबल हैं, तो क्या आपकी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी? बिल्कुल नहीं पूरी होंगी। जितनी आपकी इच्छाएं प्रबल हैं, अभिलाषाएं प्रबल हैं, उससे दस गुना ज़्यादा, सौ गुना ज़्यादा आपकी सामर्थ्य को प्रबल होना चाहिए, मजबूत बनाना चाहिए। आपकी शक्ति, आपकी मतलब कुछ पाने, कुछ करने की शक्ति आपके अंदर है क्या? तो इच्छाओं और शक्तियों को ये आप अगर एक तरह से देखेंगे तभी आप अपनी छोटे-छोटे सपनों को पूरा कर पाएंगे। बहुत से हमने युवा देखे हैं, वो बड़ी-बड़ी नौकरियां पाना चाहते हैं, बड़े-बड़े सपने होते हैं उनके, लेकिन उन युवाओं के अंदर सामर्थ्य नहीं होती। उन युवाओं के अंदर वो सामर्थ्य नहीं होती, वो शक्ति नहीं होती, वो प्रतिभा नहीं होती, वो बर्निंग डिजायर नहीं होती उनके अंदर कि वो उसको पाने के लिए बहुत कुछ सीखना चाहते हैं। सीखने के तत्पर नहीं है, लेकिन इच्छाओं को पूरा करने के लिए हर समय बस सोचते रहते हैं। कर्म अगर आप करोगे तो आपको फल भी मिलेगा, वो आज नहीं तो कल मिलेगा। लेकिन अगर आपकी इच्छाएं प्रबल हैं तो आपको अपने अंदर सामर्थ्य को भी जगाना पड़ेगा। सामर्थ्य के लिए आपको सबसे पहले अपने आप को उस माहौल में ढालना पड़ेगा जो आप पाना चाहते हो। आपको जो कुछ पाना आप चाहते हो वो आपके दिमाग में, माइंड में करना पड़ेगा, माइंड सेट करना पड़ेगा, आपको उसी तरफ चलना पड़ेगा। उस विचार को आप अपने दिल, दिमाग और मन में आप ठान लीजिए और उस तरफ बढ़ते जाइए और उस तरफ बढ़ते जाइए। उसके साथ-साथ आप अपनी सामर्थ्य को भी बढ़ाते जाइए, अपनी शक्ति को बढ़ाते जाइए। और यहाँ पर शक्ति का मतलब ये नहीं है कि आप अपने शरीर के अंदर ताकत पैदा करें, आप अपने मन की शक्ति, आत्मशक्ति और आपके ज्ञान की शक्ति, आपके अनुभव की शक्ति, आपके ज्ञान की शक्ति, आपके अनुभव की शक्ति, आपकी प्रतिभा, आपका टैलेंट, आपकी काबिलियत और आप कितना सीखना चाहते हो, कितना सीख रहे हो। उसके बाद में होती है आपकी कर्म की शक्ति। आप कितना भाग सकते हो, कितना दौड़ सकते हो, कितना कुछ कर सकते हो आप। तब आप अपनी इच्छाएं पूरी करने के लिए तत्पर हो जाएंगे और अपनी इच्छाओं को पूरा भी कर लेंगे। तो दोस्तों, आप लोग समझ गए होंगे कि अगर सामर्थ्य नहीं जगाओगे, ताकत नहीं जगाओगे, आत्मशक्ति को नहीं प्रबल बनाओगे तो आपकी इच्छाएं पूरी नहीं होंगी।
इच्छाएं और ख्वाहिशें हर व्यक्ति की अधूरी रह जाती हैं, लेकिन छोटी-छोटी जो आपकी ज़रूरत की इच्छाएं हैं, जो आप पाना चाहते हो अपने अपने मिस अपनी ज़िंदगी में, तो वो तो होना चाहिए ना। अगर वो भी नहीं होगा तो फिर आप जीवन जिएंगे किस लिए? आप जीवन किस लिए जी रहे हैं? समाज के लिए कुछ करना चाहते हो, अपने लिए कुछ करना चाहते हो, परिवार के लिए कुछ करना चाहते हो, और बहुत बड़े-बड़े अगर आपने सपने भी देख रखे हैं तो उसके लिए आप अपनी शक्ति को जगाओ, अपनी सामर्थ्य को पैदा करो, अपनी सामर्थ्य बनाओ, और सामर्थ्य को जुटा लोगे तो इच्छाओं को भी प्राप्त कर लोगे दोस्तों। और सबसे बड़ी शक्ति आपकी है मन की शक्ति। आपका मन, अगर आपने मन, अगर आपने मन को काबू में कर लिया, मन की शक्ति पर आपने विजय प्राप्त कर ली, मन पर आपने जो मन है आपकी इंद्रिय है, ग्यारहवीं इंद्रिय है, जो चलायमान होती है कभी इधर कभी उधर, जैसे मन जो होता है आपका स्थिर नहीं है, इधर उधर भटक रहा है, तो फिर आप लाइफ में कुछ नहीं कर सकते। मन को जिसने जीता उसने संसार को जीता, मन को जिसने जीता उसने संसार को जीता। तो दोस्तों आज मन पे सक, मन को आप अपने काबू में कर लीजिए, अपनी आत्मशक्ति, अपने ज्ञान के द्वारा, अपने मस्तिष्क की ताकत से, अपने ब्रेन की पावर से आप अपनी इच्छाओं को भी प्राप्त कर लेंगे। तो आप लोग हमारा कहने का मतलब समझ गए होंगे कि अगर आपकी इच्छाएं हैं, आपकी अभिलाषाएं हैं, तो आपको अपने अंदर सामर्थ्य और शक्ति भी जगानी पड़ेगी और आपको बहुत कुछ सीखना पड़ेगा, तभी आप लाइफ में बड़े मुकाम हासिल कर पाओगे। उससे पहले आप कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। ठीक है दोस्तों, सामर्थ्य और इच्छाएं आप लोग समझ गए होंगे, ये मैटर है। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों में ही, फ्रेंड्स सर्किल में आप शेयर करें। ठीक है, कोई भी अगर हमारे कोई भी आपके जीवन में सवाल है, आप प्रॉब्लम में है, तो आप उसके लिए भी हमें पुकार सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री कृष्णा, राधे राधे।